नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Gaurav Pathak और आज का ये जो वीडियो है ये बहुत खास है उन लोगों के लिए जो Lockdown में घर पे बैठ के ये सोच रहे हैं कि हम पढ़ाई करें तो क्यों करें, वैकेंसी आने वाली है या नहीं आने वाली है। बहुत सारे सवाल दिमाग में चलते रहते हैं, तो उन सभी सवालों का जवाब आज मैं आपको देने यहाँ पर आया हूँ कि आपको पढ़ाई क्यों करनी चाहिए। तो बात करते हैं हम कोरोना वायरस की। तो कोरोना वायरस का पूरी दुनिया के साथ साथ भारत पर ही बहुत बुरा प्रभाव पड़ा है और भारत वो देश है और हम वो हैं जो कि पूरी दुनिया की कुल जनसंख्या का 20% भाग, 20% जो भाग है वो भारत में रहता है। हम वो देश हैं जो कि पूरी दुनिया की जीडीपी का 7.45% कंट्रीब्यूट करते हैं, जबकि हम पूरी पृथ्वी के केवल 2% भाग पर रहते हैं। तो आज तक हमारे पास जितनी भी विपत्तियां आई हैं या हम पर जितनी भी आपदाएं आई हैं, हम सबसे उभर के ही आगे निकले हैं। तो इससे भी उभर के हम आगे निकल जाएंगे और इसको भी हम पीछे छोड़ देंगे। तो दोस्तों, अगर हम बात करते हैं कोरोना वायरस ने अभी तक हमारे देश पर या रोजगार पर या नौकरियों पर क्या प्रभाव डाला है, तो पिछले एक महीने में जो कुछ हुआ है या पिछले एक महीने के जो डेटास हैं, मैं आपको कुछ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। एनएसएसओ ने, नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि अगले एक महीने में लगभग 13.6 करोड़ लोगों की नौकरियां जा सकती हैं। ये वो लोग हैं जो कि गैर कृषि क्षेत्र में काम करते हैं, यानी नॉन एग्रीकल्चर पार्ट में वर्क करते हैं। इसके अलावा रेलवे, जो कि वर्ल्ड का, इवन एशिया का तो है ही कि एशिया का सबसे बड़ा ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जो सबसे ज़्यादा नौकरियां देता है, उसने भी ऐसा कहा है कि अब वो अगले साल ग्रुप डी की कोई भी भर्तियां नहीं करेगा। इवन उसने ये भी कहा है जो उसके पास कॉन्ट्रैक्ट बेस में लोग काम करते हैं उनको भी वो मिनिमाइज करेगा। वो बात अलग है, उसके बाद ही रेलवे ने अभी पैरामेडिकल की भर्तियां निकाल दी हैं। इसके साथ साथ ये तो बात रही रेलवे की। रेलवे की अगर हम बात, बात करते हैं IT sector की, तो IT sector में इंडिया में हर साल 50 लाख लोगों को IT sector में नौकरियां मिलती हैं। ये 50 लाख लोग जिनको नौकरियां मिलती हैं, अब इस साल इनको नौकरियां मिलने के चांसेस बहुत कम हैं। इसका रीज़न ये है कि 47% जो सीईओ हैं IT company के, उन्होंने कहा है कि हो सकता है हम इस साल भर्तियां नहीं कर पाएँ, और भर्तियां नहीं भी कर पाएँ, हो सकता है उन्हें ले ऑफ भी करना पड़े, जो लोग उनके पास पहले से काम कर रहे हैं उन्हें भी उन्हें निकालना पड़े। और इसके बाद हम बात करते हैं एयरलाइंस की। इंडिया में एयरलाइंस एक बड़ा सेक्टर है, वो बहुत अच्छी स्पीड से ग्रोथ कर रहा था, लेकिन कोरोना के बाद और ये जो सब हुआ है उसके बाद उन्होंने भी अपने 70% स्टाफ को लीव विदाउट पेपर भेज दिया है। और अगर हॉस्पिटलिटी की बात करें तो इंडिया का सबसे बड़ा ओयो, जो ओयो जो ऑर्गेनाइजेशन है वो इंडिया का सबसे बड़ा, उम, हॉस्पिटलिटी के मामले में ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने भी अपना 70% भाग लीव विदाउट पेपर भेज दिया है और बाकी जो उनके यहाँ काम कर रहे हैं उनको वो लगभग 50% सैलरी देकर उनसे काम करवा रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि प्राइवेट सेक्टर पर क्या असर पड़ा है। इसके साथ साथ ही अगर हम बात करते हैं जितनी भी सरकारी नौकरियां थी, सरकारी नौकरियों की अगर हम बात करें तो बहुत सारे एग्जाम हैं, चाहे एसएससी जेई की बात करें हम, एसएससी सीएचएसएल की बात करें हम, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की बात करें, केसीपीएल की बात करें, डीआरडीओ की बात करें, सेबी की बात करें, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स हैं जो कि होने वाले थे। मतलब मैंने एक लिस्ट बनाई थी, उस लिस्ट में लगभग 85 एग्जाम्स ऐसे थे जो कि अभी पिछले 2-3 महीने में होने वाले थे। वो सारे एग्जाम पोस्टपोन कर दिए गए हैं। अब पोस्टपोन का मतलब ये है कि ऐसा तो नहीं है कि वो एग्जाम होंगे ही नहीं, वो उन एग्जाम को होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कोई ना कोई वैकेंसी होगी इसलिए वो एग्जाम हो रहे होंगे, क्योंकि अब उस वैकेंसी के बिना तो वो डिपार्टमेंट चल नहीं सकता। और ऐसा तो नहीं है कोरोना के बाद वो डिपार्टमेंट बंद हो जाएगा, तो वो डिपार्टमेंट तो चलेगा। अब उस डिपार्टमेंट की जो वैकेंसियाँ हैं वो तो भरी ही जाएंगी। मतलब आप ये मान के चलो कि 2 से 3 लाख वैकेंसियों की जो भर्ती होनी थी, अब हो सकता है कि 3 लाख की जगह 2.5 लाख वैकेंसियाँ हो जाएं, लेकिन एग्जाम तो होगा ही, ये बात आप निश्चित कर लीजिए। अब इस कोरोना से सरकारी नौकरी पर जो मेजर इफेक्ट पड़ने वाला है वो ये पड़ने वाला है कि जितने भी लोग प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते थे उन सबको अपनी नौकरियां वहां से हो सकता है छोड़नी पड़े। और अब जो लोग नई नौकरी करने वाले थे, यानी जिन लोगों ने ग्रेजुएशन पास किया है या पीजी पास किया है, जो प्राइवेट सेक्टर की तरफ जा रहे थे, वो कोरोना को देखने के बाद ये तो समझ गए हैं कि जॉब सिक्योरिटी अगर कहीं पर है तो वो है सरकारी क्षेत्र में। तो सरकारी क्षेत्र में हो सकता है वो भी जाने की कोशिश करें, इसलिए हो सकता है कि कंपटीशन का लेवल अब बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। इसके अलावा 3-4 महीने में जो लोगों ने नौकरियां नहीं की हैं या जो लोग नौकरी पर नहीं लगे हैं, अब वो लोग भी हो सकता है कि उसी 6 महीने बाद आपको इस कंपटीशन में एक साथ आपसे मिलें। तो कंपटीशन कहाँ से बढ़ने के चांसेस हैं? पहला तो जो लोग घर पे बैठे थे 6 महीने में कहीं पर उन्होंने ज्वाइन नहीं किया है वो एग्जाम देंगे। इसके अलावा प्राइवेट सेक्टर में जो लोग थे वो लोग एग्जाम देंगे। जो लोग नए प्राइवेट सेक्टर में जाने वाले थे, चाहे फिर वो आईआईएम से पास आउट हुए हों, चाहे वो एनआईटी से पास आउट हुए हों, चाहे वो आईआईटी से पास आउट हुए हों, चाहे इंडिया के किसी भी बड़े इंस्टीट्यूट से पास आउट हुए हैं, अब वो लोग भी एक बार तो सरकारी नौकरी के बारे में ज़रूर सोचेंगे। तो वहाँ से भी आपका कंपटीशन बढ़ने वाला है। तो दोस्तों ये बात तो समझ लो, रास्ता तो अब एक ही बचा है, वो है आपके पास सरकारी नौकरी। तो जो लोग भी Lockdown में घर पे बैठ के तैयारी नहीं कर रहे हैं उनको इस चीज़ को समझना चाहिए कि आपको अगर आप अभी से नहीं पढ़ेंगे, हो सकता है कि अगर आपको 100 सीढ़ियाँ पार, पार करनी हो तो आज आप 50वीं सीढ़ी पर हो, लेकिन अगर आप लॉकडाउन पर घर पर बैठे रहोगे तो जो लोग पहली सीढ़ी से स्टार्ट कर रहे हैं वो आपसे आगे निकल जाएंगे, आप 50वीं सीढ़ी पर ही खड़े रहेंगे। तो दोस्तों इस चीज़ का आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि इस लॉकडाउन के समय को पूरा यूटिलाइज करना है और 24 घंटे में कोशिश करें कि 10 से 12 घंटे की स्टडी रोज करें, क्योंकि तभी आप 100वीं सीढ़ी पर पहुंच पाएंगे और आगे वाला जो आने वाली अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको आप ले पाएंगे। और जो लोग भी नई तैयारी स्टार्ट करने वाले हैं उन्हें भी इस लॉकडाउन का पूरा यूटिलाइजेशन करना चाहिए। जीएस पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको एनसीईआरटी उठा लेनी चाहिए। आपके पास अगर मैथ्स के लिए भी आप पढ़ रहे हैं तो एनसीईआरटी जो आर डी शर्मा है आप उससे पढ़ सकते हैं। अपनी इंग्लिश को इंप्रूव कीजिए, रोज़ न्यूज़पेपर पढ़िए, तो कॉम्पिटिशन में आप बने रहेंगे। अदरवाइज दोस्तों आप तो मैंने आपको बताया आप किसी भी सीढ़ी पर हो, आप उसी सीढ़ी पर खड़े रहेंगे, जो लोग मेहनत कर रहे हैं वो आपसे आगे निकल जाएंगे।
और इसी के साथ एक और छोटा सा प्रश्न जिसका जवाब मैं देना चाहूँगा। किसी ने मुझसे पूछा था कि सर अगर इस छः आठ महीने में मेरी जो एज है अगर वो ज़्यादा हो जाती है तो क्या मेरी एलिजिबिलिटी ख़त्म हो जाएगी? तो दोस्त मैं आपको बता दूं, अभी तक जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं, अगर एग्ज़ाम डिले होते हैं तो सरकार आपकी जो एज रिलैक्सेशन है वो ज़रूर आपको देती है। और अगर आपका कहीं पर भी छः आठ महीने या एक साल की आपकी एज ज़्यादा हो गई है तो आपको रिलैक्सेशन निसंदेह ज़रूर मिलेगा। तो इस चीज़ के लिए आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आप तैयारी कंटिन्यू रखिए और प्लीज़ नेगेटिव मत सोचिए, पॉजिटिव सोचिए और पॉजिटिव रहिए, तो सब पॉजिटिव ही होगा। Thank you so much guys. और भी अगर आपको कोई भी डाउट हो या आपको कोई और क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। बाय।